तो नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है अपने इस वीडियो में। यहाँ पे आज हम जो अनबॉक्सिंग या review कुछ भी मान लीजिए, तो आज के इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं Envie ECR-20 जो rechargeable डबल ए बैटरीज़ हैं उनकी अनबॉक्सिंग मान लीजिए। तो आज हम देखेंगे कि आखिर ये कैसे क्या परफॉर्म करते हैं और कैसा ही है ये प्रोडक्ट। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बॉक्स के ऊपर दिखा दूँ तो ये इसका कुछ ऐसे रिटेल बॉक्स है जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो सेल्स है उन पे इन्फिनिटी की कुछ ब्रांडिंग दी हुई है। नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है कि स्मार्ट चार्ज कंट्रोल सिस्टम है और यहाँ पे पीछे बात करें तो यहाँ पे इसकी जो एमआरपी है वो ऑलमोस्ट दी हुई है ग्यारह सौ पचानवे रुपये। और यहाँ ये लिखा हुआ है मेड इन पीआरसी, मतलब ये चाइनीज़ प्रोडक्ट है और डिजीटेक है। यहाँ पे कुछ फीचर्स हैं वो दिए हुए हैं कि इस चार्जर में आप दो और चार बैटरीज़ को एक साथ चार्ज कर सकते हैं। मतलब या तो आपको दो battery चार्ज करनी पड़ेगी या फिर चार, तीन को आप इसमें चार्ज नहीं कर सकते। तो ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ है इंस्ट्रक्शन मैनुअल दिए हुए हैं यहाँ पे ECR-20 और इसमें कुछ खास है क्या। तो यहाँ पे आउट ऑफ बॉक्स हमने निकाल ली है, ये चार्जर है और ये जो चार है बैटरीज़ हैं। तो यहाँ मैं एक battery का अगर आपको दिखाऊं पास से तो, तो यहाँ पे कुछ इन्फिनिटी प्लस की ब्रांडिंग दी हुई है, अट्ठाईस सौ एम एच इसकी कैपेसिटी बताई हुई है और यहाँ पे लिखा हुआ है रेडी टू यूज। यहाँ पे डिजिटेक की ब्रांडिंग भी दी हुई है नीचे और यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है कि रिकमेंडेड चार्ज है जो है सोलह घंटे इसको मैक्स चार्ज करना पड़ेगा, वो 280 मिली एम्पेयर पे। और ये इसका मॉडल नंबर है R zero six N V A A और ये Ni-MH टाइप की battery है। और चार्जर की बात करें तो यहाँ पे ये चार स्लॉट हैं, तो इन चारों में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ट्रिपल ए battery को भी आप यहाँ चार्ज कर सकते हैं और डबल ए battery को भी यहाँ पे चार्ज कर सकते हैं। और इस चार्जर की जो रेटिंग की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डबल ए battery है, इस आउटपुट ये 2.4 वोल्ट डीसी 240 मिली एम्पियर। अभी ये आउट ऑफ बॉक्स है तो एक बार मेरे पास यहाँ पे, तो यहाँ पे अभी मेरे पास मल्टीमीटर है तो चेक कर लेते हैं आउट ऑफ बॉक्स यहाँ पे जो बैटरीज़ हैं इनमें हमें कितना वोल्टेज क्या मिलता है। तो सबसे पहले मैं इसको बीस वोल्ट डीसी पे सेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ये है वन पॉइंट टू एट हैं, इसकी चेक करते हैं।
ये भी 1.28 शो कर रहा है। और तीसरा सेल लेते हैं, इसकी चेक करते हैं। ये भी 1.28 वोल्ट शो कर रहा है और ये भी 1.28 वोल्ट यहाँ पे शो कर रहा है। तो ये आउट ऑफ द बॉक्स ये 1.2 वोल्ट यहाँ पे ये शो कर रहे हैं। तो मेरे पास यहाँ पे एक खिलौना है, तो हम इसमें सेल डाल कर देखते हैं और यूज़ करके देखते हैं और इनको डिस्चार्ज करते हैं और फिर उसके बाद देखते हैं कि ये कितनी देर तक चलते हैं, क्या इनसे खिलौना चल भी पाता है या नहीं। तो यहाँ पे मैंने तीनों सेल यहाँ पे इंसर्ट कर दिए और इसको चला के देखते हैं। चल गया। तो इनसे मतलब खिलौना चल रहा है, तो मैं इन सबको पहले डिस्चार्ज करके देखता हूँ और देखता हूँ कि आखिर इनसे मुझको कितना टाइम मिलता है। ऑलमोस्ट जो दो सेल हैं उनको डिस्चार्ज होने में कितना टाइम मिलता है, ये मैं ट्राई करके देखता हूँ। मैं इससे कुछ खिलौने वगैरह चलाऊँगा और फिर इनको वापस चार्ज करके देखेंगे कितना टाइम लगता है। फिर मैं आपको बताता हूँ कि किस टाइप से क्या आखिर इनका मतलब ये कितने की मुझे पड़ी है और कैसा क्या इनका है। तो चलिए फिर इनको डिस्चार्ज करते हैं। मैं इनको डिफरेंट डिफरेंट खिलौनों में लगा के डिस्चार्ज करता हूँ। तो ये जो सेल हैं, इन सेल को मतलब लगभग इन्होंने घंटे भर के आसपास बैकअप दिया है। मैंने इनको टॉय ट्रेन में यूज़ किया और एक दो टॉयज़ में और लगाया था, तो ऑलमोस्ट घंटे भर चले हैं। और अभी भी ऐसे नहीं कि पूरे डेड हो गए हो, लेकिन चल रहे हैं। तो मैंने उनकी पावर हाल कम हो गई है वैसे तो। तो अभी इनको हम लगाते हैं चार्जिंग पे और देखते हैं कितने टाइम में ये चार्ज होते हैं। ये जो लाइट ब्लिंक कर रही है ये कैमरे में दिख रही है, बाकी लाइट अभी स्टडी है एकदम। तो जो ये बैटरीज़ हैं इनमें चार्जिंग के लिए यहाँ पे बता रखा है कि हमारे पास जो battery है वो है अट्ठाईस सौ एम एच की, और तो अट्ठाईस सौ एम एच की battery को चार्ज होने में लगेंगे लगभग चौदह घंटे। तो ये जो मैंने बैटरीज़ हैं इनको मैंने चार्जिंग पे लगाया था और चार्जिंग पे लगाने के बाद मतलब ऑलमोस्ट ये मान लो दस दस साढ़े दस घंटे चार्ज हुए, उसके बाद ये जो चार्जर है ये यहाँ से बहुत ही ज़्यादा गर्म हो गया तो मैंने तो इसको हटा दिया। और फिर मैंने इनका वोल्टेज नाप के देखा तो 1.34 के अराउंड वोल्टेज शो कर रहा है। ठीक है मतलब ये चार्ज तो हो गई हैं लेकिन शायद पूरी चार्ज नहीं हुई अभी तक। और जो battery का ड्रेन का था तो घंटे भर के मतलब एक घंटे के अराउंड मैंने इसको यूज़ किया था। आपने देखा ही होगा डिफरेंट खिलौनों के अंदर। तो ये जो सेल है मुझे फ़्लिपकार्ट पे सेवन फिफ्टी के मिले और अभी हाल फ़िलहाल तो ठीक लग रहे हैं, बाकी इनका लॉन्ग टर्म में review में आपको जब इनको अच्छी तरह से यूज़ कर लेंगे तब बताएंगे। तो वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो ने अगर आपकी कुछ हेल्प की हो तो लाइक ज़रूर कर देना। तो ये जो बैटरीज़ हैं मुझे तो ठीक लगी, लेकिन जो ये चार्जर है, ये जो चार्जर है ये कुछ ही काम का नहीं लग रहा। मतलब ऐसा लगता है कि शायद दूसरा जो चार्जर आता है जो ई सी आर इलेवन है वो लेना पड़ेगा। ये ई सी आर ट्वेंटी चार्ज काम चार्जर है जो काम का नहीं है ना, तो इसमें पता लगता है कि भाई कितना चार्ज हुआ है, क्या हुआ है, तो इसमें पता भी नहीं लगता कि चार्ज कितना हुआ है, तो उसके लिए फिर अलग से करना पड़ेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टिल then bye bye कर दो,
Bye.
टाटा,
Tata.
जय जय,
Dada.
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, बाय।